कि अपनी पारी की शुरुवात में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को पूरी तरह से चूग गए बढ़ी अंकमफ़र्टबल लगे सुन्दर शॉर्ट गया पने सीधा चार रन के लिए कप्तान ने बढ़िया फील्ड लगाई है और गेंद बास भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे है यह गेंद उपर गई है पर ज्यादा दूर नहीं कोई फील्डर मौज नहीं वहाँ तारीफ करनी पड़ेगी गेंद बास की यहां पर अच्छे रिदम में लग रहे हैं करारा शॉर्ट बल्लेबास का और यह चे रन अच्छी आकिरिसी दिखा रहे हैं गेंद बाद अपने स्पेल में दमदार शॉर्ड और यह चक्ता कप्तान ने बढ़िया फील्ड लगाई है और गेंद बास भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाद ही कर रहे हैं बड़ा शॉर्ड बहतरी टाइमिंग छे रन के लिए दरशक इस पचास रन को अपने तालियों से सराते हुए बहुत ही अच्छी पारी चत्तुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं गेंद बाज करारा प्रहार बल्ले बाज का छे रन के लिए तारीफ करनी पड़ेगी गेंद बाज की यहां पर अच्छे रिदम में लग रहे हैं शांदार शॉट दिल खुश हो गया यह शॉट देखकर वालिटी गेंद बाजी कप्तान की फील प्लेसमेंट भी काफी अच्छी रही है तग्रा शॉट बल्ले के एक दम बीच से निकली एकेंद दोनों ही बल्ले बाज अपसेट चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे अधिया गेंद बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएंगे बहुत जोर से मानी की चक्कर में अपना शेप खो बैटे बल्ले बाज फ्री हिट कनवर्ट नहीं कर पाएंगे हवा में गई है गेंद भडिया लेंग बल्ले का किनारा लगा और कैश दे बैठे इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बास से पविलिन के और जात हुए बल्ले बाज बड़े हताश में भी मिल जाएंगे चार रन लेंग काफी जल्दी पिक की वहां पर बल्ले बाज ने चत्तुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं गेंद बाज घराब शॉर्ट सेलेक्शन बिल्कु समझ नहीं पाए गेंद को बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे बल्ले बाज को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेंद को कैसे खेले बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे चौका बैतरी शौर्ट बल्लेबास द्वारा नो बॉल का इशारा बल्लेबास को मिलेगी अब फ्री हिट चलिए देखते हैं कि बल्लेबास इस फ्री हिट को कैशिंग कर पाएंगे अच्छा कवर किया ये थ्रो को पिछ पर कितना पर्चेस मिलता है कि अच्छी आक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंबाद अपने स्पेल में कि अच्छी ऴीच्ट जना उना साव siete-गे को अच्छान